हेलो मित्रों, आज हम इस वीडियो में अपने जो भारतीय नदियों के ऊपर हम चर्चा कर रहे थे, आज इसके अंतर्गत हम हिमालय से निकलने वाली नदियाँ में सिंधु नदी तंत्र के बारे में जानेंगे। तो सिंधु नदी तंत्र में हम जानेंगे कि सिंधु नदी जो है उसका अपवाह क्षेत्र कितना है और साथ में इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ कौन सी हैं और कहाँ से इनका उद्गम स्थल होता है, कहाँ से ये इन क्षेत्रों के अंदर प्रवेश करती हैं, उन सभी के बारे में जानेंगे। तो चलिए मैप के माध्यम से पहले हम इन सभी नदियों को देख लेते हैं कि सिंधु नदी कहाँ से भारत के अंदर प्रवेश करती है, कैसे निकलती है, इन सभी के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि आप इस मैप के अंदर देख पा रहे हैं, सिंधु नदी जो है ये भारत के अंदर कहाँ से तीन देशों के अंदर से बहते हुए तिब्बत से इसका उद्गम होता है। कैलाश जो मानसरोवर है अपने कैलाश में, कैलाश पर्वत श्रृंखला है और वहाँ पर मानसरोवर झील है, वहाँ से इसका उद्गम होता है। कहाँ से? यहाँ पर आपको दिखा रखा है ग्लेशियर ऑफ कैलाश, कैलाश पर्वत जो रेंज है यहाँ से इसका उद्गम, ये जो आपको दिखा रखा है यहाँ पर, यहाँ पर आपके जो सानो ख्वाब, कहीं कहीं पर आपको ये क्या मिलेगा, सानो ख्वाब देखने को मिलेगा, सानो ख्वाब। और कहीं कहीं पर इसका नाम अलग मिलता है, सानो बेखाम इस प्रकार से करके मिलता है। यहाँ से इसका उद्गम होता है, मानसरोवर झील है, वहाँ से ये अपना ओरिजिन करने के बाद ऐसे करते हुए यहाँ भारत के अंदर जहाँ पे प्रवेश करती है उस क्षेत्र का नाम क्या है, यहाँ पर ये दमचोक, क्या नाम है इसका, दमचोक से ये भारत के अंदर प्रवेश करती है। यहाँ से दमचोक से प्रवेश कहाँ पर प्रवेश करती है, ये आपको लेह नज़र आ रहा होगा, ये लेह वाला एरिया आपका है, वहाँ से ये प्रवेश करती है Indus River. इसके यदि हम उत्तर में, दक्षिण में देखें तो यहाँ पर ये जास्कर श्रेणी है और ऊपर इसके आप देख पाएंगे तो आपकी जो शोक और ये दूसरी नदियां हैं नुब्रा, उनका ये नदियां आप से आकर के इसमें मिलती हैं। तो यहाँ से ये चलने के बाद लेह के पास से जो आपका दाम दमचोक एरिया है वहाँ से ये प्रवेश करती है और यहाँ से चलते हुए यहाँ से ये एक जॉर्ज बनाती है। देखो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा, ये यहाँ से गई और यहाँ पर एक ज़बरदस्त जॉर्ज बनाते हुए ऐसे नीचे गिरते हुए ये जॉर्ज बनाती है और ये भारत का सबसे बड़ा जॉर्ज है। कहीं कहीं पर इसकी आपको जो गहराई है वो बावन सौ किलोमीटर यानी पाँच हज़ार दो सौ किलोमीटर के आसपास, जिसको कि बुंजी जॉर्ज बोला जाता है। इस जॉर्ज का नाम क्या है, बुंजी जॉर्ज, ये बुंजी जॉर्ज है, ठीक है। यहाँ से ये अटक के, अटक से प्रवेश करते हुए आगे निकल जाती है, ठीक है, आगे निकल जाती है। तो यहाँ पर इस्लामाबाद, और यहाँ पे अटक में आकर के इधर से आपकी जो कुन्नार है, ये काबुल नदी, अफगानिस्तान की राजधानी क्या है? काबुल। तो इधर से काबुल नदी आ रही है, काबुल नदी आकर के इसमें अटक के पास मिल जाती है। इधर से कुर्रम नदी आ रही है, कुर्रम नदी इसके अंदर आकर के मिल जाती है। यहीं पे तोची आती है, गुमाल आती है, झोब आती है और ये कुंधार नदी, ये नदियाँ आकर के इसमें शामिल होती हैं जो ऊपर की तरफ निकल जाते हैं। यहीं पर यदि इस नदी के आसपास देखें हम तो इस नदी के ऊपर अपना क्या है, एक वुल्लर लेक है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे ये नदी कहाँ से, तिब्बत से निकली, भारत के कहाँ से, जम्मू कश्मीर। पहले ये जम्मू कश्मीर क्या होता था, एक राज्य हुआ करता था, लेकिन ये लद्दाख वाला एरिया ये अब जो 2019 के बाद क्या बना दी गई है, जम्मू कश्मीर और ये दो अलग यूटी बना दिए गए हैं। तो ये अब कौन से यूटी से होकर के गुजरती है, लद्दाख यूटी से, और फिर आपके जम्मू कश्मीर वाले एरिया में प्रवेश करती है। तो ये हमने किसके बारे में जाना, उसके ओरिजिन के बारे में, जो अपने सिंधु नदी है उसके ओरिगन, ओरिजिन के बारे में जाना। इसकी लंबाई और इनके बारे में डिटेल में हम आगे जानेंगे। इसी यहीं पर, यहीं से एक नदी और निकलती है इसकी, कौन सी नदी निकलती है, सतलज नदी। सतलज नदी, ये सतलज नदी जा रही है आपकी यहाँ से, ये सतलज नदी ये यहाँ पर जा कर के आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर जा कर के ये पंचनद बनाती। देखो ऊपर से ये हम एक और नदी देख रहे हैं कि सबसे ऊपर यदि हम इसके सहायक नदियों के बारे में देखें तो देखिए इसकी सहायक नदी, हमने इनके बारे में जाना अभी किसके बारे में, सिंधु के बारे में। अब इसकी सहायक नदी ऊपर से देखते हैं, प्रमुख रूप से पांच जो नदियां हैं उनके बारे में देखते हैं। इसकी जो एक सबसे बड़ी नदी है ये है झेलम। ऊपर से जब आएंगे तो ये कौन सी आ जाएगी आपकी, झेलम आएगी। और झेलम जो है ये झेलम यहाँ से निकलेगी, ये आप देख पा रहे होंगे यहाँ से ये झेलम निकलती है आपकी शेषनाग के पास से। झेलम कहाँ से निकल निकली है आपकी, ये वेरीनाग है, पीर पंजाल एरिया वाला, पीर पंजाल की यहाँ पर रेंज पड़ती है आपकी। और इस पीर पंजाल रेंज के अंदर ये वेरीनाग, यहीं पर क्या आपका श्रीनगर वाला एरिया पड़ता है। और यहाँ से ये ओरिजिनेट होकर के ऊपर देखिए, यहाँ से ओरिजिनेट होकर के ये नदी यहाँ से ऐसे जो भारत और पाकिस्तान की सीमा है, जो जम्मू कश्मीर वाली सीमा है, इसके ठीक साथ साथ बहते हुए ये आगे जाती है भारत के, ये यहाँ पर और यहाँ पर आकर के चले जाती है। ये यहाँ पर आकर के किस में मिलती है, यहाँ पर आकर के ये पंजाब में मिल जाते हैं, सॉरी जो चेनाब नदी है, चेनाब नदी के अंदर आकर के मिल जाती है। और जहाँ पर ये मिलती है इस एरिया को झंग एरिया बोला जाता है। क्या बोला जाता है, झंग, पाकिस्तान के झंग स्थान से। अब यहाँ पर हम दूसरी नदी देखते हैं। दूसरी नदी अपनी कौन सी आती है, ऊपर से झेलम के बाद चेनाब। कौन सी नदी आती है, चेनाब नदी। ये जो चेनाब नदी है ये देखिए इसका ओरिजिन, यहाँ से इसका ओरिजिन कहाँ से होता है चेनाब का, जो बारालाचा दर्रा है, ये यहाँ पर आपका क्या है, ये देखिए बारालाचा, ये लाहौल और स्पीति वाला एरिया है। यहाँ पे स्पीति पासेज है, स्पीति पासेज। यहाँ से ये निकलने के बाद, क्योंकि इसके दक्षिण उत्तर की तरफ क्या है, उत्तर पूर्व की तरफ जास्कर श्रेणी है और इधर आपके बारालाचा वाला जो पास आ जाता है वहाँ से। यहाँ से निकलने के बाद ये इस प्रकार से यहाँ पे जाती है और झांग के अंदर जो ऊपर से झेलम आ रही है वो इस चेनाब के अंदर मिल जाती है। यानी यहाँ पर यदि हम देखें प्रमुख नदी हमारी जो आगे सभी नदियों को लेकर के जाएगी वो रहेगी आपकी चेनाब नदी। कौन सी नदी रहेगी? चेनाब नदी। चेनाब के बाद हम देखते हैं रावी नदी। कौन सी देखते हैं? रावी। ये रावी नदी जो है यहाँ से व्यास के पास से ही, कहाँ से निकलती है ये रावी नदी? जो बनिहाल है चंबा घाटी के पास, चंबा घाटी है बनिहाल, यहाँ से ये नदी निकलती है रोहतांग दर्रे के पास से ही। तो यहाँ से ये चेनाब नदी निकल करके जो रावी नदी आ जाती है आपकी, ये यहाँ से निकल जाएगी आपकी रावी। और ये जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये नदी, ये रावी नदी, ये चेनाब में ही जाकर के आगे मिल जाती है। वहीं पर यदि हम ये व्यास की बात करें तो आपके हिमाचल प्रदेश के अंदर ही क्या है, व्यास कुंड है। ये जो व्यास नज़र आ रहा है यहाँ पर ये व्यास कुंड है और व्यास कुंड से ये ऐसे गुजरने के निकलने के बाद यहाँ पर ये किसमें, सतलुज में आकर के मिल जाती है। ये एकमात्र सतलुज की वो ऐसी नदी है जो भारत से ओरिजिनेट होकर के भारत के ही अंदर ही इसमें मिल जाती है। फिर यहाँ से आगे चलती है आपकी सतलुज नदी। सतलुज नदी ये यहाँ पर आती है तो ये हरिके बैराज के अंदर ये आपकी कौन सी मिल जाती है, आकर के व्यास मिल जाती है। और यहाँ से ये आगे चलती हुई यहाँ पर आकर के किस में मिल जाती है, आगे चली जाती है और जो चेनाब नदी के अंदर मिलती है। और फिर चेनाब नदी, चेनाब नदी जहाँ पर आगे जाकर के मिलती है इसके साथ ये चेनाब नदी यहाँ सतलुज यहाँ चेनाब में आकर के मिली, ये चेनाब आ रही है, इधर से ये आपकी सतलुज आ रही है। तो यहाँ पर ये पच क्या बनती है, पंचनद। कौन से क्षेत्र के अंदर बनती है, पंचनद के अंदर। और आगे चल करके ये फिर किस गिर जाती है, जो पाकिस्तान का कराची एरिया है, कराची, ये हैदराबाद पाकिस्तान वाला हैदराबाद दिया हुआ है, ये ये जो हैदराबाद है ये पाकिस्तान का हैदराबाद है। यहीं पर आपका कराची का क्या बनाती है, ये कराची का एक डेल्टा बनाती है यहाँ पर, कराची डेल्टा। तो पहले ये डेल्टा जो है रन ऑफ कच्छ में हुआ करता था, लेकिन कुछ भूगर्भिक हलचलों की वजह से ये डेल्टा कराची की तरफ खिसक गया है। ठीक है, तो ये कैचमेंट एरिया था इसका। यदि हम सिंधु नदी का टोटल कैचमेंट एरिया देखें सिंधु नदी का, तो वो आपका कितना है, ग्यारह लाख पैंसठ हज़ार, ग्यारह लाख पैंसठ हज़ार वर्ग किलोमीटर है। क्या है ये, वर्ग किलोमीटर। इसमें से यदि हम भारत में बात करें तो इसका भारत के अंदर रह जाएगा तीन लाख इक्कीस हज़ार, तीन लाख इक्कीस हज़ार टू एट नाइन इतने किलोमीटर, वर्ग किलोमीटर ये भारत के अंदर रह जाता है सिंधु नदी का। वहीं पर यदि हम सिंधु नदी जल समझौते की बात करें तो सिंधु नदी का जल समझौता कब हुआ था? 1960 के अंदर। भारत और पाकिस्तान के बीच सिंधु नदी जल समझौता हुआ 1960 के अंदर। इसके अकॉर्डिंग भारत जो आपका सिंधु और जो चिनाब नदी है इसका 20 परसेंट जल जो है क्या यूज कर सकता है। इनका जो सिंधु की सहायक नदियां हैं, इनका जो आपकी रावी, झेलम और चेनाब है, इनका 20 प्रतिशत, लेकिन जो रावी और व्यास है, कौन सी रावी, ये व्यास और सतलुज, इनका कितना कर सकते हैं? इसका 80 परसेंट जल भारत अपने इस्तेमाल कर सकता है। तो ये इसका जो 1960 में जल समझौता हुआ था उसके अकॉर्डिंग था। अब इनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण डिस्कस कर लेते हैं हम। देखिए यहाँ से जो मैंने अभी बताया था कि जो चेनाब नदी आगे निकलती है तो इसी के तट पर झेलम के नदी पर के किनारे पर क्या है आपका श्रीनगर बसा हुआ है। वहीं पर ये अपनी जो वुल्लर लेक झील है, सबसे बड़ी झील जो ताज़े पानी की झील है, वो यहाँ पर बनाई जाती है इन्हीं के द्वारा। यहाँ पर आपकी डल झील है जो ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है भारत की। तो अब इनसे संबंधित हम कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को जान लेते हैं। तो वो तथ्य क्या है? देखिए सिंधु नदी का उद्गम केंद्र मान लेते हैं। देखिए कहाँ से निकलती है? तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से। कहीं कहीं पर देखिए मैंने अभी इसका क्या बताया था, सानो ख्वाब आपको नाम बताया था, लेकिन यहाँ पर आपको क्या नजर आ रहा है, सिंगी खम्बान ग्लेशियर से। ठीक है, सिंगी खम्बान ग्लेशियर मुहाना कहाँ पर है, कहाँ पर जाकर के गिरती है ये? अरब सागर में जाकर के गिरती है। यहीं पर इसकी अगर जो लंबाई की बात करें तो कितनी है, 2880 किलोमीटर इसकी लंबाई है। भारत में अगर जो इसकी बात करें तो भारत में अलग-अलग स्रोतों से इसके अलग-अलग मिलते हैं। कहीं पर इसकी जो भारत के अंदर लंबाई है वो 1114 किलोमीटर यानी 114 किलोमीटर पाई जाती है। कहीं पर यही 1134 किलोमीटर भी आपको देखने को मिल सकती है। तो ये जो पाकिस्तान में जहाँ से प्रवेश करती है भारत के अंदर से निकलने के बाद, उस क्षेत्र को बोला जाता है चिल्लास, और कराची से होते हुए अरब सागर में जाकर के ये गिर जाती है। अब इसके ऊपर जो प्रमुख नगर हैं उनको देख लेते हैं। तो यहाँ पर प्रमुख नगर आपका लेह हो गया, स्कर्दू हो गया, द्रास हो गया, बेशरम हो गया, थाकोटा हो गया, डेरा इस्माइल खान हो गया जो कि पाकिस्तान का है, सुकूर हो गया और हैदराबाद ये पाकिस्तान के हैं। अब वहीं पर चेनाब नदी के बारे में देख लेते हैं। वहाँ पर जाना था हमने मैप के माध्यम से, बारालाचा दर्रा है, वहाँ पर लाहौल और स्पीति नाम का इसका प्रमुख उद्गम केंद्र है। संगम कहाँ पे होता है इसका? सिंधु नदी के अंदर चली जाती है, क्योंकि मेन नदी यही है जो सिंधु सिंधु के अंदर जाकर के मिलती है।
भारत की जो बाकी नदियाँ उनका सारा जल ले जाकर के उनके अंदर ये मिलाती है। इसकी लंबाई के बारे में बात करें तो इसकी लंबाई के बारे में भी आपको अलग-अलग देखने को बातें मिल सकती हैं। इसकी जो चेनाब की लंबाई है, ये यहाँ पर ये लंबाई है ये गलत दी, दी हुई है। इसकी लंबाई आपको अगर जो आप ऑथेंटिक सोर्स के अंदर देखेंगे तो वो आपको मिलेगी 1180 किलोमीटर। कितनी मिलेगी आपको? 1180 किलोमीटर। और ये आप इसका कैचमेंट एरिया देखें तो इसका कैचमेंट एरिया रहेगा 26,755 किलोमीटर, ये आपका सही है। वहीं पर यदि झेलम की बात करें तो झेलम के बारे में हमने जाना था कहाँ से, शेषनाग झील, जो कि कहाँ पर पड़ता है ये आपका, ये पड़ता है आपका चंबा, झेलम का जो पीर पंजाल वाला एरिया है वहाँ पर ये पड़ती है। और श्रीनगर शहर जो है वो इसी के तट पर बसा हुआ है। इसकी लंबाई बिल्कुल सही दे रखी है आपकी, ये कितनी 725 किलोमीटर। और ये चेनाब नदी की सहायक नदी है। किसकी है? चेनाब नदी की सहायक नदी। वहीं पर रावी की बात करें तो रावी जो है ये हमारी रोहतांग दर्रे के पास से निकलती है। रोहतांग दर्रे के पास जो रावी नदी है ये चंबा घाटी से होते हुए निकलती है। कहाँ से निकलती है? चंबा घाटी से। इसके अगर जो हम टोटल लंबाई देखें तो इसके बारे में आपको कहीं कहीं पर 720 किलोमीटर तो कहीं कहीं पर आपको 725 किलोमीटर भी इसकी लंबाई देखने को मिल सकती है। इस नदी के तट पर यह प्रमुख नगर कौन सा है? लाहौर इसके नदी के तट पर बसा हुआ प्रमुख नगर है जो कि पाकिस्तान में है। वहीं पर सतलुज की बात करें तो सतलुज जो है इसका उद्गम स्थल राक्षस ताल या इस कहीं कहीं इसको राक्षस ताल भी बोला जाता है। तिब्बत के अंदर ही जो मानसरोवर झील है उसके पश्चिमी साइड में ये आपको राक्षस ताल देखने को मिलता है, वहां पर है। और ये किस नदी में जाकर के मिलती है? चेनाब नदी के अंदर जाकर के मिलती है, जहां पर ये सारी नदियां फिर आगे चल करके जहां पर जो चेनाब मिलती है वहां पर इसको पंचनद बोला जाता है इनको। और इसकी लंबाई के बारे में बात करें तो इसकी लंबाई जो है सतलुज की आपको कहीं कहीं पर आपको ये 1050 यहाँ पे गलत दिया हुआ है, यहाँ पर इसकी लंबाई कहीं पर आपको 1500 भी देखने को मिल सकती है, कहीं कहीं पर इसकी 1400 किलोमीटर भी आपको लंबाई देखने को मिल सकती है। ये महत्वपूर्ण तथ्य हैं नदियों से संबंधित जो कि किसी भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण होते हैं। यहीं पर व्यास की बात करें तो व्यास ये रोहतांग दर्रे के पास जो व्यास कुंड है वहाँ से निकलते है। और व्यास एकमात्र ऐसी नदी है जो कि भारत से निकल करके भारत में ही इसका उद्गम स्थल जो है कम पूरा हो जाता है। और यदि व्यास की बात करें तो यहाँ पर ये जो इसकी टोटल लंबाई दे रखी है आपको कहीं 470 किलोमीटर जो ऑथेंटिक है वो 470 किलोमीटर है। ठीक है, सतलुज में जाकर के ये मिल जाती है जहाँ पे हरी के बैराज बनता है। और यहीं से फिर एक अन्य नहर निकाली गई है, उस नहर का नाम है इंदिरा गांधी नहर, जो कि राजस्थान की लाइफलाइन जीवन रेखा कहलाती है। तो ये हमने जाना सिंधु नदी तंत्र से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को।
और इसकी जो प्रमुख सहायक नदियां हैं उसके कौन-कौन से उद्गम केंद्र हैं, वहाँ से कितनी इनकी लंबाई है, कहाँ से इनका सोर्स है, ओरिजिन सोर्स है, उन सभी के बारे में जाना। तो आज के लिए वीडियो में हम इतना ही डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपने ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र को। तब तक के लिए जुड़े रहिए वीडियो से और जो चैनल से, और साथ में जो साथी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा जो वीडियो डाले जाते हैं उनका नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। एक बार फिर से आपका तहे दिल से धन्यवाद करते हैं, और वीडियो पसंद आए तो अपने साथियों के साथ शेयर करें, लाइक करें, क्योंकि एजुकेशन को जितना प्रचार किया जाए उतना अच्छा होता है, हर किसी को इससे बेनिफिट होना चाहिए। तो thank you, have a nice day.